पंच वक्त पूजन तथा शिवार्चन विदी सूथ जी ने कहा हे रिशिव अब मैं पंच मुख शिव की पूजा का वर्णन करूँगा जो साधक को भुक्ती और मुक्ती दोनों प्रदान करती है साधक को सबसे पहले मंत से उन देव का आवाहन करना चाहिए पुनह ओम हाम सद्योजाताय नमा कहकर साधक सद्योजात का आवाहन करे इन सद्योजात की आठ कलाएं कही गई है उनका नाम सिद्धी, रिद्धी, रिती, लक्षमी, मेधा, कान्ती, स्वधा और इस्थिती है सज्जुजात की पूजा करने के पश्यात ओम सिध्धय नमा इत्यादी मंत्रों से उन सभी आठ कलाओं की पूजा करने का विधान है तदनंतर ओम हीम वामदेवाय नमा इस मंत्र से साधक वामदेव की पूजा करे वामदेव की तेरह कलाएं हैं दिने रजा, रक्षा, रति, पाल्या, कांति, तृष्णा, मति, क्रिया, कामा, बुद्धी, रात्री, त्रासनी तता मोहिनी कला कहा गया है इन कलाओं के अतिरिक्ति, मनोनमनी, अगोरा, मोहा, शुधा, निद्रा, मृत्य, माया, तता भहेंकरा नाम की आठ कलाएं अगोर की हैं उक्ति समस्त कलाओं का फूजन करने के बाद साधक को ओम हम ततपुरुषाय नमा इस मन्त से ततपुरुष देव की पूजा करनी चाहिए उनकी निवरिति, पतिष्ठा, विद्या, शान्तिक और संपूर्णा ये पाँच कलाओं है साधक कलाओं की पूजा करके ओम हम इशानाय नमा इस मन्त से इशान देव की पूजा करे ततपश्चाथ इशान देव की निश्चला, निरंजना, शशिनी, अंगना, मरीची और ज्वालिनी नाम की जो छे कलाओं हैं उनकी पूजा करके पूजन पूर्ण करे सूत जी ने पुनह कहा खेरिशियो अब मैं शिव की अर्चना का वर्णन करूँगा जो भुक्ति और मुक्ति दोनों प्रदान करने वाली है बारह अंगुल के माप में बिंदु द्वारा किसी पात्र में भगवान शिव की मूर्थी बनानी चाहिए उसमें शान्त, सरोगत और निराकार का चिंतन करना चाहिए बिंदु द्वारा बनाए गई मूर्थी में उपर की ओर पांच बिंदु लगाने चाहिए जो शिव का मुक्ष है वो छोटे आकार में होना चाहिए और नीचे की ओर मूर्थी के अनुसार बिंदु लगाकर बड़े बड़े अंगब बनाने चाहिए मूर्थी के अधुभाग में छटा बिंदु विसर्ग के साथ होना चाहिए जो आस्त्र है इसके साथ हॉम लिख देना चाहिए ये महामंत्र है और संपून अर्थों को देने वाला है साधक मूर्थ के उर्दुभाग से लेकर मूर्थ के चरण परियंत अपने दोनों हाथों से इसपर्ष करे और महामुद्रा दिखाए इसके बाद संपून अंगवमा न्यास कर न्यास आदि करे तदिनंतर वो अस्त्रमंत्र ओमफट का उच्चारन करता हुआ दाइनी हथेली से इसपर्ष करके शोधन करे उसके बाद कनिष्टा अंगली से लेकर महामंत्र से ही तरजनी अंगली तक न्यास करना चाहिए अब मैं हिर्दर कमल की करनिका में उजन की विधी बतलाऊंगा उसमें धर्म, ज्यान, वैराग, एश्वरी आदि की अर्चना करे सरुप्रथम, आवाहन, इस्थापन, पाद्य, अर्ग, आचमन, इसनान अर्पित करे तथा अन्य विविद मानस उप्चारों को करके तदाकार हो जाए उसके बाद अग्नी मैं आहुती देने की विधी कह रहा हूँ साधक को पूजा इस्थल पर अग्नी प्रज्वलित करने के लिए ओम फट, अस्त्र मंत्र से एक कुंड का निर्मार करना चाहिए तथ पश्चार ओम हूम इस कवच मंत से उस कुंड का अभ्धुक्षन करके मानसिक रूप से उसमें शक्ति का विद्यास करे उसके बाद साधक को हिर्दर अत्वा शक्ति कुंड मैं क्रमशह ग्यान रूपी तेज तथा अग्नी का विद्यास करना चाहिए तथ पश्चार अग्नी के निश्कृति संसकार को छोड़ कर गर्वा धानादी समस्त संसकार करने का विद्यान है निश्कृति या मोग्षे संसकार आहुति के पश्चार किया जाता है इसलिए आहुति के पूर उस संसकार का निशेद है समस्त संसकारों के बाद साधक को उस पज्वलित अगनी में समस्त आंगिक देवों के साथ मांसिक रूप से शिव को आहुती देनी चाहिए तदिन अंतर कमलांकित गर्भवाले उस मंडल में नीलकंट शिव का पूजन करना चाहिए इस मंडल के अगनी कोड में अर्धु चंदाकार कल्यानकारी एक अगनी कुण बनाना चाहिए तदिन अंतर अगनी देवताओ के अस्त्रों से युगत फिर्दयादी में न्यास करने का विधान है उसके बाद मंडल के अंतरगत बने हुए कमल की करने का पर सदाशिव की तथा दिशाओं में अस्त्र की पूजा करें अब शेष्ट पंच तत्वों में स्थित प्रिछवी जल आदी तत्वों की दीख्षा बतलाई जाती है इन दोनों शांतियों के लिए प्रिथक प्रिथक रूप से सौसो आहुतियां पांच बार देनी चाहिए तत्वश्चात साधक पूर्णाहुती देकर प्रसन्नता पूर्वक तुशूली भगवान शिव का ध्यान करे उसके बाद प्रैश्चित शुद्धी के लिए आठ बार आहुती देनी चाहिए यह आहुती अस्त्रबीज हुमफट मंत्र से प्रदान करने का विधान है इस प्रकार संसकार से शुद्ध हुआ वो साधक निससंदे शिव स्वरूप हो जाता है शिव की विशेष पूजा में साधक को चाहिए कि वो प्रथम ओम हाम आत्म तत्वाय स्वाहा ओम हीम विध्या तत्वाय स्वाहा तथा ओम हूम शिव तत्वाय स्वाहा ऐसा उच्चारन करके आचमन करे तत्वाश्यात इसे मांसिक रूप से कर्णेद्रियों को स्पर्ष करना चाहिए उसके बाद भस्म धारन और तर्पन आदिक्रियाओं को संपन्द करना चाहिए ओम्हाम प्रपिता महेव्या स्वधा ओम्हाम माता महेव्या स्वधा और ओम्हाम नम्ह सरु मात्रव्या स्वधा इन मंत्रों से तरपन करें इसी रीति से पिता, पितामह, प्रमातामह तथा वृद्ध प्रमातामह आधिका भी तरपन करें और फिर प्राणायाम करना चाहिए इसके बाद आचमन तथा मार्जन करके साधक को शिव के गायतरी मंत्र का जब करना चाहिए प्रणों से युक्त, हांग बीच शक्ति से संपन और महेश्वर का हम सभी चिंतन करते हैं वाने की पवित्रता के लिए उनका हम ध्यान करते हैं वेरुद्र हम सभी को सनमार्ग पर चलने के लिए प्रेणा प्रदान करें शिव गैतरी मंत्र जब की पश्यात सूर्य पस्थान करके सूरी मंत्रों से सूरी रूप शिव की पूजा करनी चाहिए ठीके दूँआ पुजा के लिए पुजा करनी चाहिए ऐसा करने से उपासक को परम सुख की प्राप्ति होती है इन शक्तियों की पुजा के रिए प्रिथक प्रिथक बीजमन्त निर्दिष्ट है ओम राम पदमाय नमा अगनी कोण में रीम दीपताय नमा नेरत्य कोण में रूम सुक्षमाय नमा वायविकोण में रेंग जयाय नमा इशान कोण में रेंग भद्राय नमा पूरु दिशा में रूम विभूतिय नमा दक्षिर दिशा में रौंग विमलाय नमः पश्चिम दिशा में, रंग अमोगी काय नमः, रंग विध्योताय नमः उत्तर दिशा में और रंग सरोतो मुख्षय नमः मंदल के मध्य में इसके बाद, शिव स्वरूप सूर्पतिबा को सुरियासन प्रदान करके, रांग रूम मंत से भगवान सूरी के अर्चना करेे और मंत्रों से न्यास करे। साधक को अंगन्यास के पश्याद मंत्रों से सूर्य आदी सभी नव ग्रहों की मानसी पूजा करनी चाहिए इस प्रकार सूर्य देव आदी की पूजा करके साधक को आचमन करना चाहिए उसके बाद वो कनिष्टी का आदी अंगलियों में करन्यास तता पुन्ह मंत्रों से अंगन्यास करे तदनंतर भूत शुद्धी करे तता पुन्ह न्यास करे अरगे स्थापन करके उसी जल से अपने शरीर का प्रोक्षन करना चाहिए उसके बाद वो सादक, शिव सहित, नंदी आदी की पूजा करे उम हौम शिवाय नमा मंत्र से पद्म में स्थित, शिव की पूजा करके नंदी, महाकाल, गंगा, यमना, सरस्वती, श्रीवस्य, वास्तु देवता, ब्रह्मा, गणपती तथा गुरु की पूजा करे तथ पश्चात, साधक को पद्म की मध्य में शक्ति एवं अनंत्य देव की पूजा करके पूरु दिशा में धर्म, दक्षिण में ज्यान, पस्ची में वेराग्य, उत्तर में एश्वर्य, अग्निकोण में अधर्म, नहरित्य में अज्यान, वायव्य में आवेराग्य, इशान में अनैश्वर्य, पद्म की करनिका में वामा और जेश्ठा, उसके बाद पूरु सिता आदी शक्तियों की पूजा करनी चाहिए। के मध्य में शिव को उद्धिष्ट करके आवाहन, इस्थापन, सन्निधान, सन्निरोध, सकली करन आदी मुद्रा दिखाए और अर्ग, पाद्य, आचमन, अभ्यंग, उद्वर्तन तथा स्नानी जल समर्पित करे। सित्रक, यग्योपवीत प्रदानकर, पर्मीकरण, अर्चनी देव में सरोध कृष्टता का भाव करे। तदिनंतर, साधक आराधी के साथ तदाकार होकर उनका जब करे तथा विनम्र भाव से इस्तूति कर उन्हें प्रणाम करे। इसी हिर्दयादी न्यास आदी के साथ पूर्ण की गई पूजा को शडंग पूजा का ये नाम दिया गया है। इस प्रकार शिव पूजन पूण करने के पश्चात साधक को अगनी आदी चतुर्दिक कोड़ों, मध्यभाग तथा पूर्वादी दिशाओं में अगनी आदी दिख देवताओं तथा इंद्रादी दिखपालों के पूजा करने चाहिए। तदिनंतर उसको उन देवों के मध्य स्थित चंडेश्वर की पूजा कर उनके लिए निर्माले समर्पित करना चाहिए। उसके बाद वो इस्तूती से शमापन, शमाय आचना करके उनका विसर्जन करे। हे प्रभू, आप गुही से गुही तक्तों के सनरक्षक हैं। आप मेरे किये हुई जब कु स्वीकार करें। हे देव, मुझे सिध्धी प्राप्त हो। आपके कृपा से आप में मेरी निष्ठा बनी रहे। हे रुद्र, हे भगवान शंकर, मेरे द्वारा सरवदा पापु जो कर्म किया जाता है, उसे आप नश्ट करें। मैं आपके इन कल्यानकारी चर्ड़ों में पढ़ा हूँ। हे शिव, आप अपने भगतों को सरवस्व देने वाले हैं। आप ही भूगता हैं। हे शिव, ये दिशिमान संपूर्ण जगत भी तो आप ही हैं। हे शंकर, आप विश्व नायक हैं। हे शिव, आपके अतिरिक्त मेरा कोई स्वामी नहीं है। हरी ने पुनह कहा। हे रुद्र, इसके बाद मैं शिव पूजा की दूसरी विधी कह रहा हूँ। इस विधी के अनुसार, गनेश, सरस्वती, नंदी, महाकाल, गंगा यमुना, अस्त्र तथा वास्तुपति देव की पूजा मंडल के द्वार पर करनी चाहिए। और साधक पूरवादी दिशाओं में इंद्रादी सभी दिखपालों की पूजा करे। उसके बाद कारण भूत समस्त तत्वों की पूजा करे। उन तत्वों में पृत्वी, जल, तेज, वायू औ अलिवम उपस्त ये पाँच करमेंद्रियां और शूत्र, त्वक्ष, चक्ष, जिहुआ, अथा घ्राण ये पाँच ज्याने इंद्रियां हैं। इनके अतिरिक्त, मन, बुद्धी, चित्त और अहंकार ये अंतहकरण चतुष्टी हैं। इनसे उपर पूरुष की स्थिती ह इन ही पूरुष को शिव कहा जाता है। इन तत्वों के साथ राग, गान शास्त्री, राग विशेश, बुद्धी, विद्या, कला, काल, नियती, माया, शुद्ध विद्या, ईश्वर और सदाशिव जो सबके मूल हैं उनकी भी पूजा होनी चाहिए। इन समस्ते तत्वो में जो शिव और शक्ति, अर्थाथ, पुरुष एवं प्रक्रिति का तत्व, अनुश्यूत है, उसको जानकर ज्ञानी साधक, जीवन मुप्त होकर शिवरूप हो जाता है। इन तत्वों में जो शिव तत्व है, वही विश्णु है, वही ब्रह्मा है और वही ब्रह्मततत भगवान सदाशिव का मंगल में ध्यान स्वरू इस प्रकार है वेदेव पदमसन पर विराजमान रहते हैं उनका वर्ण शुक्ल है सदेव 16 वर्ष की आयू में इस्थित रहते हैं पाज मुखों वाले हैं उनके दसों हाथों में क्रम्शा दक्षिन भाकियोर अभय मुद्रा प्रसाद मुद्रा, शक्त, शूल, तता खटवांग और वामभाकियोर, सर्प, अक्षिमाला, डमरू, नीलकमल तता श्रेष्ट बीजबूरत बिजवरा निबू इस्थित रहता है इच्छा, ग्यान और क्रिया नामक तीन शक्तियां उनके तीन नेत रहें ऐसे वे देव सर कार शिव पासना करने वाले साधक की न तो अकाल मृति होती है और न शीद तथा उसनाध आधिकार्णों से ही उसकी मृति होती है भागवत्ति तृपुरा तथा गणई शाधी देवों की पूजा विधी सूत जी ने कहा अब मैं गणेशादी देवों की तथा तिप्रा देवी की पूजा को कहूंगा जो अपने भक्तों को सरवदा अभीष्ट प्रदान करने वाली तथा शेष्ट है साधक को सबसे पहले गणपती देव के आसन एवं उनके मूर्तु स्वरूप का पूजन करके न्यास पूरक उनकी पूजा करनी चाहिए साधक गांग आदी बीज मंत्रों से खृदयादी न्यास करें इस न्यास के पश्चात साधक को ओम दुर्गाया पादुकाब्याम नमह ओम गुरु पादुकाब्याम नमह मंत्र से माता दुर्गा और गुरु की पादुकाओं को नमस्कार करके देवी त्रिपुरा के आसन और मूर्ति को प्रडाम करना चाहिए ततपश्चात्व साधख ओम रीम दुर्गे रक्षिनी इस मंत्र से हिर्दयादी नियास करे और फिर इसी मंत्र से रुद्र चंडा, प्रचंड दुर्गा, चंडोग्रा, चंड नाईका, चंडा, चंडवती, चंड रूपा, चंडिका, तथा दुर्गा इन नो शक्तियों का पूजन करे तदिनंतर, वज्र, खंग, आदि मुद्राओं का प्रदर्शन कर, उसके अगनी कोड में सदाशिव, आदि देवों की पूजा करे अतर साधक पहले ओम सदाशिव महाप्रेद पद्मा सनाय नमा कहकर प्रणाम करे तदपश्यात ओम एम ट्लींग हीं सौं त्रिपुराय नमक ये मंतोचार करते हुए उस त्रिपुरा शक्ति को नमस्कार करे साधक उसके बाद भगवति त्रिपुरा के पदमासन, मूर्ति और हिर्दयादी अंगों को प्रणाम करे तदपश्यात उस पद्मपीट पर ब्रह्मानी, माहिश्वरी, कौमारी, वैश्णवी, वाराही, इंद्राणी, चामुंडा और चंडी का इन आच देवियों की पूजा करे इन देवियों की पूजा के बाद भहरव नामक देवों की पूजा का विधान है असितांग, रुरु, चंड, क्रोध, उन्मत, कपाली, भीशन तता संघार नाम वाले ये आट भहरव हैं भहरव पूजा के पश्चात, रती, प्रीती, कामदेव, पंचिबान, योगिनी, बटुक, दुर्गा, विधनेराज, गुरु और शेत्रपाल देवों का भी पूजन करे साधक को पर्णुगर्भ मंडल या त्रिकोनपीट बनाकर उस पर और हिर्दय में शुक्ल वर्णवाली, वर्दाइनी, अक्षिमाला, उस तक एवं अभे मुद्रासे शुशोवित भगवती सरस्वती का भी ध्यान करना चाहिए एक लाख मंत का जब और हवन करने से भगवती त्रिपुरेश्वरी साधक के लिए सिद्धिदात्री हो जाती है पूजा में देवों के आसन तथा पादुका की पूजा का भी विधान है विशेश पूजन में मंत्रनियास तथा मंडलादी पूजन भी करना चाहिए सर्पव एवं अन्य विशेले जीवजनतों के विश को दूर करने का मंत्र सूत जी ने कहा अब मैं सर्पादी विभिन्य विशेले जीवजनतों के काटने से कष्ट पहुचाने वाले विश को दूर करने मैं समर्थ मंत्र को कह रहा हूँ इस मंत्र का प्रयोग करते समय महेश्वरी उमादेवी से प्रार्थना करे कि हेव में तुम रुद्र के हिर्दय में उत्पन्न हुई हो और उसी में रहती हो तुम्हारा रौदर रूप है तुम्हारा मुख जौला के समाज जाजवल यमान है तथा तुमने अपने कट्र प्रदेश में छुद्र घंटी का लगी करधनी पहन रखी है तुम भूतों की प्री हो सर्पों के लिए विश्रूपिनी हो तुम्हारा नाम विरत नारायनी है तथा तुम शुक मुंडा हो और कानों में शंकु पहनी हुई हो हे विशाल मुखवाली भयंकर एवं प्रचन सभावाली चंडा देवी हाथों में ज्वलन शक्ती पैदा कर, शत्रु का हनन कर, हनन कर सब प्रकार के विशों का नाश करने वाली हे देवी मेरे सर्वांग में फैले हुए विश्को प्रभावीन कर दे उस विश्को तुम देख रही हो, उस काटने वाले जन्तों को समोहित करो, समोहित करो, हे देवी तुम मेरी रक्षा करो, रक्षा करो, इस प्रकार प्रार्थना एवं चिंतन करके रूम माम रूम हपप थट इसका उच्चारन करे, तता इसकंद की मेखला रूपी बालग्र शत्रों और विशों का हरण करने वाली हे शाला माला नाना प्रकार के विशों के वेग का हरण कर ऐसा उच्चारण करे और हांग हांग शवरी हुं शवरी कहकर वेगपूर्ण गतिशीलों में अगतिशील सरवत्र व्यापनी मेगमाला रूपनी देवी मेरे सभी नागादी व प्रार्थना करते हुए, रोगी के प्रतिश परशादी करते हुए मंत्र पाठ करें।